सुनेंगे तो संभवतः पिछला इतिहास आने याद आने लग जाएगा। महोदय, माननीय सदस्य ने बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे की ओर ध्यान आकर्षित किया है और सरकार इसको लेकर के पहले से ही अवेयर थी। अंतर विभागीय समन्वय से संचारी रोग नियंत्रण के लिए आपने केवल डेंगू की बात की है। जब वेक्टर बॉर्न डिजीज की हम बात करते हैं तो केवल डेंगू उसमें नहीं आता है। वर्मा जी, आप तो चिकित्सा शिक्षा के मंत्री रहे हैं ना, तो केवल डेंगू नहीं आता उसमें, मलेरिया भी है, चिकुनगुनिया भी है, कालाजार भी है। इन सभी से संबंधित वेक्टर बॉर्न डिजीज हो या फिर वाटर बॉर्न, जल जनित हो या फिर विषाणु जनित कोई भी बीमारी हो, इनके उपचार के लिए सरकार के स्तर पर एक समन्वित प्रयास किया गया है और उस समन्वित प्रयास प्रयास को ही हम लोगों ने संचारी रोग नियंत्रण का एक विशेष अभियान वर्ष में तीन बार चलता है यह कार्यक्रम, जिसमें पहले पंद्रह दिन संचारी रोग के लिए अवेयरनेस के साथ साथ अंतर विभागीय समन्वय से स्वास्थ्य विभाग नोडल विभाग होने के नाते सभी अन्य विभागों के साथ समन्वय के माध्यम से इन कार्यक्रमों को नियंत्रित करता है। इसके बाद डोर टू डोर जाकर के दस्तक अभियान के माध्यम से कहीं भी कोई व्यक्ति जो बुखार से पीड़ित है उस व्यक्ति को नजदीक के स्वास्थ्य केंद्र में उपचार की सुविधा दिलाने की व्यवस्था करना। उत्तर प्रदेश पच्चीस करोड़ की आबादी का राज्य है और स्वाभाविक रूप से अलग अलग क्लाइमेटिक जोन होने के नाते अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग प्रकार की बीमारियां देखने को मिलती हैं। जैसे आप ईस्टर्न यूपी से चलकर के नेपाल की तराई से लेकर के सहारनपुर तक देखेंगे तो इंसेफ्लाइटिस से पूरा क्षेत्र प्रभावित था। अगर आप बरेली और बदायूं और उसके आसपास के क्षेत्र को देखेंगे तो ये क्षेत्र मलेरिया से ज्यादा संक्रमित रहता था। वाराणसी से लेकर के प्रयागराज, लखनऊ, कानपुर होते हुए अगर आप फिरोजाबाद, आगरा तक पहुंचेंगे तो ये पूरा क्षेत्र डेंगू से प्रभावित है। अगर बुंदेलखंड क्षेत्र में अगर आप देखेंगे तो ये क्षेत्र चिकुनगुनिया से प्रभावित है। बिहार से सटे हुए जो हमारी सीमाएं हैं वहां पे हम देखेंगे तो कालाजार इन क्षेत्रों में ज्यादा प्रभावी रूप में देखने को मिलता था। और सरकार के द्वारा जो समन्वित प्रयास किया गया है, आपने केवल डेंगू की चर्चा की, बीमारी डेंगू पूरी तरह नियंत्रण में है और सरकार के द्वारा समय पर उठाए गए कदमों का परिणाम था। एक प्रकार का ये फ्लू हो गया है, फ्लू है, आता है, इसका एक अपने अपना एक साइकिल इसका होता है। लेकिन मुझे आश्चर्य होता है कि जो सदस्य यहां पे प्रश्न उठा रहे थे, अब एक बहुत सीनियर सदस्य हैं, वो तो जब चिल्ला रहे थे तो मुझे उनके स्वास्थ्य की भी चिंता हो रही थी, रविदास मल्होत्रा जी की। उसको आपने जो बात कही है वह ब्लड ट्रिप नहीं था, उसको प्लेटलेट्स कहते हैं, ठीक है ना, प्लेटलेट्स कहते हैं। और वह पर्याप्त मात्रा में हर जनपद में आज के दिन पे उपलब्ध है। ब्लड सेपरेटर यूनिट, पहले होता क्या था कि हम होल ब्लड चढ़ाते थे, हर एक पेशेंट पे होल ब्लड की आवश्यकता नहीं, खासतौर पर वायरल जनित तो ये बीमारियां होती हैं जिसमें डेंगू है या बहुत सारे ऐसे वायरस आते हैं जो प्लेटलेट्स काउंट को कम करती हैं। उन स्थितियों में प्लेटलेट्स की अतिरिक्त आपूर्ति के लिए उस व्यक्ति को उसको बाहर से चढ़ानी पड़ती है। इसके लिए हर जनपद में ब्लड सेपरेटर यूनिट दी जा चुकी है, वे काम करनी शुरू की है। वहां पे हर जगह सरकार के स्तर पर बेहतर प्रयास हुआ है। और जहां तक नेता प्रतिपक्ष के द्वारा यह कहा जाना कि साहब प्राइवेट हॉस्पिटल में, याद रखना डबल इंजन की सरकार है, ये केवल बोलती नहीं करके दिखाती भी है। प्रदेश के अंदर दस करोड़ लोगों को आयुष्मान भारत और मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना के अंतर्गत पांच लाख रुपए सालाना स्वास्थ्य बीमा का कवर भी ये सरकार उपलब्ध करा रही है। वह किसी भी इंपैनल्ड हॉस्पिटल में, वह सरकारी हो, सरकारी में सारी सुविधाएं फ्री में है, लेकिन किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल में जाता है तो वहां वे सुविधाएं मिल रही हैं। और ये पूरा सदन गवाह है कि हर माननीय सदस्य को इस सदन के द्वारा अपनी निधि से ही पच्चीस लाख रुपए सालाना देने का अधिकार दिया गया है। और यही नहीं, मुख्यमंत्री राहत कोष से हम चेहरा देख करके पैसा नहीं देते हैं। कोई भी व्यक्ति जो भी आवेदन करता है, कोई भी पीड़ित हो, उसकी जाति, उसका मत, उसका मजहब नहीं देखा जाता है, बल्कि वो पीड़ित राज्य का नागरिक है, उसको प्रदेश में, देश में या दुनिया में जहां कहीं अच्छी स्वास्थ्य की सुविधा मिलती है, वह सुविधा के लिए मुख्यमंत्री राहत कोष से भी हम पैसा देने में कोई कोताही, तमाम मान्य सदस्य विपक्ष में बैठे हुए हैं, वो हर व्यक्ति इस बात को कह सकता है। उनके प्रस्ताव आते हैं बिना किसी भेदभाव के, हमने उसके लिए भी धनराशि उपलब्ध कराई है। आयुष्मान भारत और मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना भी है। हम आभारी हैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी के, जिन्होंने आयुष्मान भारत जैसी योजना दी, जिसमें हर गरीब से गरीब व्यक्ति भी आज अपना उपचार किसी भी अच्छे कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में भी करा सकता है और देश में भी करा सकता है, दुनिया में भी कहीं भी करा सकता है। हर वर्ष की सुविधा उसको मिली है। मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना की सुविधा भी उसे दी गई है। इसके अलावा माननीय विधायकों को भी पच्चीस लाख रुपए तक खर्च करने का अधिकार दिया गया है और इसके साथ ही मुख्यमंत्री राहत कोष भी उसके लिए उपलब्ध है। इसलिए समस्या केवल इस बात की नहीं कि हम समस्या के समाधान का की ओर जाएं, समस्या केवल हर मुद्दे का राजनीतिकरण करके समाज में अव्यवस्था पैदा करना, लोगों में असंतोष पैदा करने का जो कुत्सित प्रयास किया जाता है, वो तो कोरोना कालखंड में भी लोगों ने देख लिया था, जब आप लोग बहका रहे थे लोगों को कि वैक्सीन मत लगाना, ये मोदी वैक्सीन है, और लोगों को गुमराह कर रहे थे। परिणाम क्या है? मोदी जी के शासनकाल में, उनके मार्गदर्शन में हमारे वैज्ञानिकों के द्वारा बनाई गई दोनों वैक्सीन दुनिया की सबसे प्रभावी वैक्सीन है। दुनिया के अंदर तमाम देशों में कोरोना महामारी के मामले बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। भारत में कोरोना कंट्रोल है और उत्तर प्रदेश में भी पूरी तरह नियंत्रण में है, कहीं कोई समस्या नहीं है। सरकार आपके द्वारा उठाए गए मुद्दों पर पूरी तरह सतर्क है और अब तो इसके मामले वैसे भी समाप्ति की ओर है। बरसात के समय जल जमाव वाले क्षेत्रों में, अन्य क्षेत्रों में इस प्रकार की बातें देखने को मिलती हैं। और ये केवल डेंगू के मामले नहीं होते, इंसेफ्लाइटिस के भी मामले होते हैं, मलेरिया भी होता है, कालाजार भी होता है, चिकुनगुनिया भी होता है। तो आपकी जानकारी के लिए, हो सकता है कि काफी दिन हो गए मंत्री पद से हटे हुए, तो आप भूल गए होंगे, तो आपके संज्ञान में लाने के लिए हमने दिया था। इधर रहते तो हो सकता है कि कुछ लॉलीपॉप मिल भी जाता, लेकिन वहां रहकर क्या वो कभी नहीं मिलना।
मैंने माननीय नेता प्रतिपक्ष को सुना, माननीय लालजी वर्मा जी को सुना, माननीय मंत्री जी को सुना। ये नियम छप्पन के अंतर्गत नहीं है तो इसको अग्राह्य करता हूं।
महोदय, अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष महोदय, माननीय नेता सदन की मैंने बात सुनी और वो लगा कि थोड़ी देर के लिए लगा कि वो एम बी बी एस डिग्री हासिल किए हुए हैं, डॉक्टर लगे।
अगला अगली सूचना।
वेक्टर बॉर्न डिजीजेस के बारे में उन्होंने चर्चा की। मैं केवल दो घटनाएं बताना चाहता हूं राजधानी लखनऊ की, राजधानी लखनऊ की, और इनकी सरकार की नाकामी, इनके हॉस्पिटल्स की व्यवस्था, डॉक्टर्स का इंतजाम।
आप बता चुके हो, उसका जवाब आ गया, वो बता चुके हो, आप उसको बोल चुके हैं, आप उसको बोला पहले नहीं, आप उसको बोल चुके हैं।
एक पूर्व सांसद, वो भी भारतीय जनता पार्टी के, भारतीय जनता पार्टी पूरी तो भारतीय जनता पार्टी के, वो हमारे दल के नहीं, पूर्व सांसद भारतीय जनता पार्टी के, वो अपने बेटे को लेकर के आते हैं। उनके बेटे को यह जानकारी मिलती है कि इसका इलाज अगर जल्दी नहीं हुआ तो जान नहीं बचेगी।
अनफॉर्चुनेट था, उसकी जानकारी है सरकार को, आप उसको बोल भी चुके हैं,
वो एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल भागे और इलाज के लिए वो एडमिट नहीं करा पाए और उनके बच्चे की जान चली गई। इसका जवाब क्या है डबल इंजन की सरकार के पास?
वो वो आप बोल चुके हैं,
और दूसरा, पी जी आई से लोहिया संस्थान के जी एम यू, नौ घंटे एम्बुलेंस में बच्चा बना रहा, नौ घंटे, और उसकी जान नहीं बची।
तो उसके खिलाफ वो कार्रवाई कर रहे हैं, उसके उसका संज्ञान है सरकार।
ये डबल इंजन की सरकार। ये सरकारी संस्थाओं को इसलिए नहीं मजबूत कर रहे हैं क्योंकि ये प्राइवेट संस्थाओं को बढ़ावा देना चाहते हैं।
मैं उसको अग्रहण कर चुका हूं।
आज पूरे उत्तर प्रदेश में सरकारी संस्थाओं में गरीब का इलाज नहीं है।
अगले,
अगर ये सरकार बताए, इतने दावे कर रही है सरकार, ये सरकार बताए कि एक जिला अस्पताल बनाया हो जहां पर गरीब का इलाज हो रहा हो, एक जिला अस्पताल, एक जिला अस्पताल जहां गरीब को पर्याप्त इलाज मिल जा रहा हो, वो बनाया इस सरकार ने, तो हमें बताएं अभी।
ठीक, चलिए मैं अब अगली सूचना लेना। तो जिला अस्पताल एक ही होता है। अगली सूचना माननीय मनोज कुमार पांडे, श्री पंकज मलिक, ओम प्रकाश सिंह जी, प्रदेश में क्रय केंद्रों की अनियमितता के संबंध में। कौन बोलेगा? पंकज मलिक बोलेंगे?
जी माननीय अध्यक्ष जी,
है नहीं। और ओम प्रकाश सिंह बोलेंगे?
ये भी बोलेंगे जी, हमारे बात बोलेंगे जी।
दोनों में से आपके बाद क्यों बोलेंगे, आपके पहले क्यों नहीं बोलेंगे?
जी माननीय
उनको बुलवाइए।
माननीय अध्यक्ष जी, ये प्रदेश के अन्नदाताओं से जुड़ा एक सवाल है और प्रदेश के जो धान के क्रय केंद्र हैं इसके संबंध में हमने ये नियम छप्पन में दिया है। आप और हम सभी जानते हैं कि प्रदेश में किसान यूं ही एक बड़े संकट से गुजर रहा है। बुआई का समय आएगा तो खाद बीज की समस्या, सिंचाई का समय आएगा तो नहरों में पानी की समस्या, और जब फसल तैयार हो जाएगी तो सांडों की समस्या सबसे बड़ी है। और ये केवल मजाक की बात नहीं, सांड पूरे पूरे खेत खत्म कर दे रहे हैं। इससे पहले भी सरकार से आग्रह किया गया था कि सांडों के द्वारा जो खेतों के नुकसान हो रहे हैं उसका सरकार सर्वे कराए और उसका मुआवजा दे, लेकिन ना आज तक कोई सर्वे कराया गया न मुआवजा कराया दिया गया।
ऐसे थोड़ी आ जाओगे, कमेटी में आता है यहाँ थोड़ी आता है कमेटी में।
और जहां तक क्रय केंद्र का सवाल है मान्यवर, क्रय केंद्रों की आज स्थिति यह है कि वो किसानों का मजाक उड़ा रहे हैं।
कोई भी ऊपर नहीं आएगा बिना परमिशन के। इधर भी बोल दीजिए।
और हम इस सदन में और माननीय विभागीय मंत्री जी से जरूर कहना चाहते हैं, संज्ञान में लाना चाहते हैं, वो रिकॉर्ड लेकर के आए होंगे। प्रदेश में आज तमाम ऐसे क्रय केंद्र हैं जो तीन दिन पहले या चार दिन पहले खुले हैं। तमाम क्रय केंद्र ऐसे हैं जहां पर धान की खरीद अभी दस प्रतिशत से भी कम हुई है। अब सवाल है कि जो धान की खरीद हो रही है उसमें बिचौलिया हावी है, तमाम मिलों पे सीधे धान उतरवा लिया जा रहा है। बात केवल विपक्ष और पक्ष की नहीं है, विरोध करने की नहीं है। जो उधर भी सदस्य बैठे वो भी इस बात को जानते हैं। तमाम मिलों पर सीधे राइस मिलों पर राइस मिलर धान उतरवा ले रहे हैं और उसका रिकॉर्ड धान के केंद्र में चढ़ जा रहा है। तो जो बीस कुंटल, तीस कुंटल, चालीस कुंटल लघु सीमांत जो कृषि है, कृषक है, आज भी उसका कहीं ना कहीं धान नहीं लिया जा रहा। एक स्पेसिफिक घटना हम आपको आपके जानकारी में नियम छप्पन में दे दे रहे हैं। जनपद बाराबंकी के सूरतगंज के बाड़े गांव का एक किसान दीपक निवासी मौसड्डा बीस कुंटल धान लेकर के क्रय केंद्र पर पहुंचा। उसने दो दिन तक अपने तांगे पर वो बीस कुंटल धान लिए रहा, उसका खरीदा नहीं गया। अंततः वो विवश किसान बाहर निकल करके उस धान को सोलह सौ पचास रुपए में व्यापारी के हाथ बेचा। जिस धान को पैदा करने में चौदह सौ रुपए कुंटल लगभग का व्यय आया हो, उसे सोलह सौ रुपए में बेचना पड़ा। तो निश्चित रूप से ये किसान का कितना बड़ा नुकसान हुआ। जिस अन्नदाता की हम बात करते हैं कि अन्नदाता को हम कहीं ना कहीं उपमा देते हैं, जय किसान जय जवान। और अगर किसान को अपने उत्पादन का मूल्य मान्यवर नहीं मिलेगा तो वो कहां खड़ा होगा। यही हम आपको जानकारी ये भी आपके माध्यम से देना चाहते हैं कि जो उत्तर प्रदेश में लक्ष्य पच्चीस लिया गया था, पच्चीस नवंबर दो हज़ार तेईस तक अगर हम उसके खरीद का देखें तो केवल सोलह प्रतिशत है। ये कहीं ना कहीं चिंताजनक है। पिछली बार भी ये मांग की गई थी और किसान यूनियन भी छह दिन से लगातार धरने पर बैठी हुई है। उसने भी ये निवेदन किया था कि जो क्रय केंद्र है इन पर सी सी कैमरा लगाया जाए। सी सी कैमरा लगाने से कम से कम इस चीज की जानकारी सरकार को भी हो जाएगी, जनता को भी हो जाएगी कि वास्तविक रूप से किनका धान क्रय केंद्र पर आया। इसलिए मान्यवर, इस किसान के अहम मुद्दे पर आपसे निवेदन है कि इस विलंबी लोक महत्व के विषय पर सदन की कार्रवाई रोककर चर्चा कराए जाने की मांग करता हूं। इस पर माननीय ओम प्रकाश जी को कहना है, वो थोड़ा सा इसमें विषय अपना देंगे।
माननीय अध्यक्ष जी, अभी मनोज जी ने रखा धान क्रय के आ रहे हैं। ये सही है कि हमें नेता सदन बैठे हैं, नेता सदन ने कुछ मजाक में ही कहा हो कि लालीपाप देखे, इधर रहते तो लालीपाप मिल जाता। इसमें दो राय नहीं नेता सदन, सचमुच आपने जिनको स्वास्थ्य विभाग दिया उनको लालीपापे दिए हैं। वो वो सुंदर गाय है, ना दूध देगा ना बाछा देंगे, ना राशन आना से दबा देंगे। और मंत्रिमंडल का एक स्वरूप होता है। लेकिन धान कर, मैं तो बिहार से सटा हुआ मेरी क्षेत्र है और धान बहुत अधिक पैदा होता है, नहरों की सुविधा भी बहुत है। लेकिन मेरा आपसे निवेदन है कि मैं किसान का बेटा हूँ, मेरा बेटा भले मंत्री और विधायक का हो, लेकिन हम लोग सुच्चा सुच्चा किसान के बेटा, इस पर बहस नहीं है। किसान का दर्द, किसान की पीड़ा और किसान की वेदना हम लोग अपनी नंगी आंखों से देखे हैं। इसलिए माननीय अध्यक्ष जी, जो धान क्रय हो रहा है बड़ी संख्या में, बेशक किसानों की आमदनी दोगुनी हो, आपकी भी इच्छा है, लेकिन किसान से आपको दूर दूर तक कोई रिश्ता नहीं है। किसान का रिश्ता तो हम लोग से है। नहर का पानी आप नहीं माफ किए हैं, हाँ मत करिए, सुनने का आदत है, बर्दाश्त करिए ना थोड़ा सा। तो मेरा एक बात निवेदन है, आपको जो बोलना होगा बोल दीजिए, मैं जवाब दे दूंगा।
नहीं, इधर कोई नहीं बोलेगा, प्लीज
माननीय अध्यक्ष जी, एक निवेदन है कि जो धान क्रय हो रहा है, मैं जरूर चाहूंगा नेता सदन से कि बड़ा अच्छा है कि नेता सदन बैठे हैं, आप एक सर्वे करा लीजिए कि धान का पैदावार कहाँ कहाँ विशेष है और वहां पर जो विशेष है उनके लिए विशेष व्यवस्था दिया जाए।
बताइए।
ये आज की व्यवस्था नहीं है, जहां जिसकी आवश्यकता है वहां पर विशेष व्यवस्था होनी चाहिए। मेरे इलाके में मैंने बहुत निवेदन किया, आपके अधिकारी ने जरूर दो लाख टन बढ़ा दिया। मैंने कहा कि मेरे तरफ धान की खरीदारी बहुत है और आप माननीय अध्यक्ष जी अब जरा सर्वे करा लीजिए, आबादी के साठ परसेंट लोगों के पास एक एकड़ और एक एकड़ से कम जमीन है, अट्ठाईस परसेंट लोगों के पास तीन एकड़ और तीन एकड़ से कम जमीन है, मात्र बारह परसेंट लोगों के पास सीलिंग एक्ट के तहत जमीन है। खेती कौन कर रहा है माननीय अध्यक्ष जी? खेती वो कर रहा है जो अभाव में है तो अनपढ़ है। बहुत कम लोग खेती संपन्न लोग, पढ़े लिखे लोग कर रहे हैं। ऐसे में हम लोग का धर्म कर्म बनता है, हम लोग का फर्ज कर बनता है कि संख्या बढ़ाई जाए। और जो पश्चिम और पूर्व में अंतर है, पंजाब में हम लोग में अंतर है, हमारे यहाँ लेट वैरायटी है और हमारे यहाँ लेट वैरायटी होने से वजह से आप फरवरी में कह देते हैं कि धान की खरीदारी बंद हो जाएगी।